तो चलिए आइए दोस्तों, इस SingleentrySystem चैप्टर को जो है आगे बढ़ाते हैं। हमने पिछली वीडियो में ये SingleentrySystem का सिस्टम जो है चैप्टर शुरू कर दिया था। इसका नाम था चैप्टर का chapter 21 accounts from incomplete record, जिसको हमने शुरू कर दिया था। इसकी थ्योरी हमने ख़त्म कर दी थी, इसके कॉन्सेप्ट हमने सीख लिए थे अलग और पूरी तरीके से सीख लिया था कि ये SingleEntrySystem का कॉन्सेप्ट कहता क्या है, आखिर ये सिस्टम है क्या। साथ में इसको हमने कंपेयर करके भी देखा था डबल एंट्री सिस्टम से कि क्या जो है इनमें से अच्छा सिस्टम कौन सा है, ठीक है। इसके यूजेस पढ़े थे, लिमिटेशंस हमने पढ़ी थी। आज हम जो है इस सिस्टम से प्रॉफिट निकालना सीखेंगे सीखेंगे कि इस SingleentrySystem से प्रॉफिट कैसे निकाला जाता है। तो इस अगर कंटेंट में आपको इंटरेस्ट है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। आगे इन फ्यूचर में जो है कॉमर्स रिलेटेड जो भी सब्जेक्ट होंगे उसको लाने की ज़रूर से ज़रूर कोशिश करूँगा। इकोनॉमिक्स हो गया, हमारे बिजनेस स्टडीज़ हो गया, ठीक है। पहले अकाउंट्स की सीरीज़ को हम जो है ख़त्म कर लेते हैं ताकि जो है आपको एग्जामिनेशन में मेरी वजह से कुछ जो है हेल्प हो जाए। तो किसी को भी इस चीज़ की ज़रूरत है तो उसके साथ ज़रूर से ज़रूर आप चैनल Share कीजिए। NIOS के जो कंटेंट है वो यूट्यूब पे बहुत कम है as compare to CBSE में बात करूँ तो, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि इसको जो है नीड है उसको ज़रूर से ज़रूर ये चैनल Share करें। तो चलिए आइए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस SingleentrySystem के अंदर जो है दो मेथड से हमारा प्रॉफिट कैलकुलेट किया जाता है। अगर मैं बात करूँ, सबसे पहले मेथड का नाम है sing, statement of affair method, statement of affair method, ठीक है। और इसको जो है Net Worth Method से भी जाना जाता है, Net Worth Method. और दूसरा इसमें आ जाता है उसको हम बोलते हैं कन्वर्जन मेथड, ठीक है। SingleentrySystem के अंदर एक ये भी मेथड है जिसको हम जो है SingleentrySystem से रिकॉर्ड किए गए अकाउंट्स को हम डबल एंट्री में कन्वर्ट करते हैं और उसको फाइनल अकाउंट्स प्रिपेयर करके पूरा एक्यूरेट प्रॉफिट निकालते हैं। आज हम जो सीखेंगे वो Statement of Affair method, यानी कि हमारे जो है Net Worth Method, उसको सीखेंगे कि Net Worth Method से प्योर SingleentrySystem से रिकॉर्ड बनाए गए रिकॉर्ड्स से हम जो है प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट करें, यानी कि हमारे इनकम्प्लीट रिकॉर्ड हमें गिवन होंगे उससे हम अपने प्रॉफिट को कैसे कैसे कैलकुलेट करेंगे, उसको हम जो सीखेंगे किससे, Statement of Affair method से। कन्वर्जन मेथड की बात रही तो अगली वीडियोस आएंगी उसमें हम कन्वर्जन मेथड से भी सीखेंगे। आज हम जो है Statement of Affair method से सीखेंगे, ठीक है। तो इसको बुला देते हैं। तो आज हम जो है Statement of Affair method से जो है कैसे कैलकुलेट किया जाता है प्रॉफिट उसको सीखेंगे, ठीक है। Statement of Affair method, इसके अंदर हम जो दो चीज़ें बनाते हैं, सबसे पहले हम बनाते हैं Statement of Affair, Statement of Affair यानी कि बैलेंस शीट, ठीक है। इसको हम बैलेंस शीट नहीं बोलते, इसके अंदर क्या बोलेंगे, Statement of affair. Balance sheet क्यों नहीं बोलते? क्योंकि बैलेंस शीट में एक्यूरेट एसेट और एक्यूरेट लायबिलिटीज लिखी जाती हैं, इसके अंदर एस्टिमेट लगा के हम निकालते हैं, हमारे पास लायबिलिटीज़ कितनी है, एसेट कितने हैं, एस्टिमेट करके हम निकालते हैं, तो इसीलिए इसको हम जो है Statement of Affair बोलते हैं। मैं ब्रैकेट में लिख देता हूँ बैलेंस शीट, ठीक है। फिर दूसरा हम बनाते हैं Statement of Profit And Loss, Statement of Profit And Loss, ठीक है दोस्तों। Statement of Profit And Loss हम जो है बनाते हैं, ठीक है। दो चीज़ें से हमारा जो है प्रॉफिट निकल के आ जाता है, यहाँ से हमारा प्रॉफिट निकलता है और इससे हमें जो है हमारी पोजीशन निकलती है, तो इसी को ही हम जो है अपने SingleentrySystem के फाइनल अकाउंट्स मानते हैं, ठीक है। तो इस मेथड से हम जो है दो चीज़ें बनाते हैं। तो ये दो चीज़ें कैसे बनाई जाती है, किस तरीके से इसको बनाया जाता है, इसको हम जो है सीखते हैं। तो दोस्तों अगर जिसको भी SingleentrySystem से अपनी जो है अकाउंटिंग करी है, उसने उससे जो है प्रॉफिट निकालना है तो कैसे निकालेगा और किस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं वो हम सीखते हैं। सबसे पहले हम जो है बनाते हैं Statement of Affairs. दो हमें जो है बैलेंस शीटें बनानी होती हैं, यानी कि दो हमें Statement of Affair बनाने, बनाने होते हैं। सबसे पहले जो है हमें ओपनिंग का बनाना होता है, ठीक है, ओपनिंग का बनाना होता है, यानी कि अगर मैं बात करूं 2021 की, तो 2021 की जो है, अ, 2021-22 की जो है मैं बात करूं अगर सेशन की फाइनेंशियल ईयर की, तो 2021 की जो है हमारी डेट हुई, मैं बात करूं एज ऑन यहाँ पे फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2021 हमारे जो है ओपनिंग की डेट हो गई, ठीक है। और दूसरी हम स्टेटमेंट कब बनाते हैं, Statement of Affair दो बनानी होगी, Statement of Affair, फिर हमें बनानी होगी क्लोजिंग की। अब क्लोजिंग की डेट क्या हुई, एज ऑन मैं बात करूं 2022, ठीक है, थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 की हमारी डेट हुई Statement of Affair की, ठीक है। दो Statement of Affair में बनानी होगी। फॉर्मेट वही हमारा सेम चलेगा बैलेंस शीट वाला, ठीक है। लेफ्ट साइड हमारी जो है लायबिलिटीज़ लिखी जाएंगी, यहाँ लेफ्ट साइड हमारी लायबिलिटीज़ लिखी जाएंगी और राइट साइड हमारे जो है एसेट लिखे जाएंगे। वही बैलेंस शीट की तरह है, बट इसका नाम चेंज है, Statement of Affair जो है इसे SingleentrySystem के अंदर बोला जाएगा। सेम हमारा जो है कॉन्सेप्ट है इसमें, वही एसेट और लायबिलिटीज़ ही लिखी जाएंगी, ठीक है। यहाँ लायबिलिटीज़ होंगी सारी, अमाउंट, और यहाँ सारे एसेट लिखे जाएंगे, ठीक है, अमाउंट।
ठीक है, किसी ने मुझे जो है कमेंट में पहले बोला था कि सर आ, मैं आपको बहुत फॉलो करता हूँ, हर आपकी वीडियोस देखता हूँ, बट ये जो आप लाइबिलिटीज़ को लाइबिलिटीज़ क्यों लिखते हो? हालांकि मैं जो है बी की जगह ए डालता हूँ, आई नहीं डालता था। मेरी आदत थी शुरू से ही मैं बी की जगह ए डालता था, तो लाइबिलिटीज़ करके मैं लिखता था। तो किसी ने मेरे को कमेंट में बोला है, तो उसके बाद से मैं जो है आई लिखने लग गया हूँ। उस भाई ने मेरी जो है आदत सुधार दी, तो उसको मैं thank you करना चाहूँगा अगर वो मेरी वीडियो देख रहा है, ठीक है। उसकी वजह से मेरी आदत सुधर गई, मैं ए की जगह अब आई डालना शुरू हो गया, ठीक है। तो सेम हमारा वही कॉन्सेप्ट चलेगा। Statement of Affair का दो बनाएंगे, ओपनिंग और क्लोजिंग की। हालांकि हमें जो है देखना होगा कि स्टार्टिंग में हमारे पास कितने एसेट है और Ending में हमारे पास कितने एसेट है, स्टार्टिंग में कितनी लाइबिलिटीज़ है और Ending में कितनी लाइबिलिटीज़ है। और ये सब कैसे देखेंगे? फिजिकल इंस्पेक्शन से देखेंगे और किससे देखेंगे, एस्टिमेट वैल्यू लगाएंगे। अगर कोई दुकानदार होगा, मैं बात करूँ शॉपकीपर होगा, तो वो अपनी दुकान में देखेगा कि कितने एसेट है मेरे पास, कितनी लाइबिलिटीज़ है स्टार्टिंग में, और इसके बाद क्या देखेगा, Ending में देखेगा कि कितनी लाइबिलिटीज़ है और एसेट है, ठीक है। फर्स्ट एंड को जब वो अकाउंट प्रिपेयर करेगा एंड में तभी तो देखेगा ही देखेगा, और स्टार्टिंग में भी जो है देखेगा। मैं सबसे पहले एग्जांपल के लिए ले चलता हूँ। सबसे पहले अगर मान लीजिए अगर कोई हम अकाउंटिंग कर रहे हैं तो सबसे पहले उसकी दुकान पे गए या उसने खुद देखा उसके पास पहले कैश कितना है स्टार्टिंग में वो देखेगा, साथ में कितना फर्नीचर है वो देखेगा, कितना बैंक बैलेंस है उसका एसेट है वो भी वो देखेगा, साथ में वो जो है मैं बात करूँ इक्विपमेंट कितने हैं उसके पास वो देखेगा, ठीक है। सब चीज़ें अपनी देखेगा। मैं बात करता हूँ मशीनरी, मैं मशीनरी को छोड़िए आप बिल्डिंग देख लेते हैं, बिल्डिंग यानी कि उसकी शॉप वो कितने की है, ठीक है, वो देखेगा, ठीक है। और डेटर, हालांकि उसने जो है उधार में माल दिया होगा वो भी रिकॉर्ड करेगा इसमें, यानी कि ठीक है पर्सनल अकाउंट के अंदर वो भी आते हैं, मैंने आपको बोला था डेटर भी रिकॉर्ड होता है, तो डेटर देखेगा, क्रेडिटर अपने देखेगा, ठीक है। अगर कोई लोन दिया होगा बैंक से वो भी देखेगा कि स्टार्टिंग में उसके पास कितने हैं, ठीक है। ये हमारी स्टार्टिंग की बैलेंस शीट हो गई, बन गई स्टार्टिंग की Statement of Affair, ठीक है। और जो भी अमाउंट आया बड़ा वो लिखा जाएगा, और हमेशा आपका एसेट साइड इसमें बड़ा आएगा, और इसी से जो है आप ये लायबिलिटी साइड माइनस करोगे तो आपकी कैपिटल निकल के आ जाएगी बैलेंसिंग फिगर से, बैलेंसिंग फिगर से, और इसी को ही हम बोलेंगे ओपनिंग कैपिटल, ठीक है, ये लिखा जाएगा। ये सारा काम करने के बाद उसको दो चीज़ें और अपनी रिकॉर्ड करनी पड़ेगी, अपनी दो चीज़ें और रिकॉर्ड करनी करनी पड़ेंगी। वो दो चीज़ें क्या रिकॉर्ड करेगा, टू थिंग्स मैं बात करूं, सबसे पहले उसने अपनी दुकान से कितना पैसा लिया है उसको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। उसको हम क्या बोलेंगे, ड्राइंग्स बोलेंगे। दुकान से या फर्म से ड्राइंग्स, ठीक है, ये होंगी रिकॉर्ड। और फिर एक और चीज़ होगी रिकॉर्ड, पहली चीज़ ये, दूसरी चीज़ क्या रिकॉर्ड होगी भैया, अगर उसने कोई एडिशनल कैपिटल लगा दी हो, कोई और पैसा उसने लगा दिया, जिसको हम क्या बोलेंगे, एडिशनल कैपिटल। दो चीज़ें और इसको रिकॉर्ड करनी पड़ेगी। सबसे पहले स्टार्टिंग में ये बैलेंस शीट बना दी, Statement of Affair, दो चीज़ें और रिकॉर्ड करता करता चलेगा। फिर एंड में जब हम अकाउंट्स बनाएंगे तब हम और जो है इंस्पेक्शन करेंगे, या वो खुद करेगा इंस्पेक्शन कि उसके पास अब कितने एसेट है और अब कितनी लायबिलिटीज़ है, ठीक है। उसमें भी वही चीज़ें सेम लिखेगा, कैश कितना है, फर्नीचर कितना है, बैंक बैलेंस उसका कितना है वो लिखेगा, साथ में इक्विपमेंट उसके पास कितने हैं वो लिखेगा, फिर उसके बाद बिल्डिंग कितनी है वो लिखेगा, ठीक है, फिर डेटर कितने हैं उसके पास वो लिखेगा, ठीक है। और लायबिलिटीज़ की बात करें तो क्रेडिटर उसके पास कितने हैं वो लिखेगा, बैंक लोन अगर होगा तो वो लिखेगा। फिर उसकी जो है वही अपना एसेट बढ़ाएगा वो अमाउंट लिखेगा, फिर उसकी जो बैलेंसिंग फिगर से निकलेगी उसको ही हम बोलेंगे कैपिटल। और वो कौन सी कैपिटल होगी, क्लोजिंग की कैपिटल होगी, ठीक है, क्लोजिंग की कैपिटल होगी। ये दो चीज़ें उसको जो है बनानी पड़ेंगी। अगर मैं बात करूँ, ठीक है, इसके पास अभी जो है ओपनिंग में कैश दस हज़ार रुपये का है, फर्नीचर में बात करता हूँ तो बीस हज़ार रुपये का है, पंद्रह हज़ार रुपये का इसके पास बैंक बैलेंस है, ठीक है, और इक्विपमेंट्स मैं बोल देता हूँ इसके पास पाँच हज़ार रुपये के हैं, और बिल्डिंग में बता देता हूँ कि एक लाख रुपए की इसके पास बिल्डिंग है, और मैं बात करता हूँ दस हज़ार रुपये का इसके पास डेटर है, ठीक है। क्रेडिटर की बात करूँ तो छः हज़ार रुपये का इसके पास क्रेडिटर है, ठीक है, और बैंक लोन की बात करूँ तो एक लाख रुपए का इसके पास बैंक लोन है, ठीक है। अब जो बैलेंसिंग फिगर से कैपिटल निकली वो इसकी ओपनिंग कैपिटल होगी। निकाल के एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे जो अमाउंट आएगा वो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, यहाँ पे भी अमाउंट आएगा वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है, और उसमें से वन लाख सिक्स थाउजेंड पूरा टोटल माइनस करेंगे, और ये जो कैपिटल निकल के आई फिफ्टी फोर थाउजेंड, ये इसकी बनी कौन सी कैपिटल, ओपनिंग की कैपिटल इसकी निकल के आ गई, ठीक है। फिर इसने ये चीज़ें भी रिकॉर्ड की, ड्राइंग्स भी रिकॉर्ड कर दिए, कैप, एडिशनल कैपिटल भी रिकॉर्ड कर दी, ठीक है। मैं बात कर देता हूँ, इसने ड्राइंग्स जो रिकॉर्ड करी उसकी टोटल जो है सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ की ड्राइंग्स बनी, और इसने जो है फिफ्टी थाउजेंड की एक एडिशनल कैपिटल और ऐड कर दी, ठीक है। फिर इसका क्या हुआ कि Statement of Affair इसने लास्ट में देखा तो इसके बाद जो है कैश मिला ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का, फर्नीचर इसका जो पहले बीस हज़ार रुपये का था, फिर बढ़ के थर्टी थाउजेंड का हो गया। बैंक बैलेंस इसका थोड़ा कम हो गया, टेन थाउजेंड रुपीज़ का हो गया, ठीक है। और इक्विपमेंट इसके पास पहले फाइव थाउजेंड की थी, फिर बढ़ के एट थाउजेंड की हो गई। बिल्डिंग इसके पास वन लाख वन लाख की थी, यहाँ पे इसके पास जो है वन लाख टेन थाउजेंड की बिल्डिंग होगी। और डेटर पहले इसके टेन थाउजेंड के थे, अब इसके डेटर जो है सेवन थाउजेंड के हो गए। क्रेडिटर की बात करें, पहले सिक्स थाउजेंड के थे, अब इसके क्रेडिटर भी बढ़ गए, एट थाउजेंड के हो गए लास्ट में। और बैंक लोन तो पूरी तरीके से इसका ख़त्म हो गया, ठीक है। तब इसके पास अब देखेंगे कि क्लोजिंग की कैपिटल कितनी बनी, ठीक है। दो बैलेंस शीट इसने बनाई, यानी कि दो Statement of Affair बनाई। अब इसको करके देख लेते हैं। अब यहाँ जो अमाउंट आ गया वो वन लाख नाइन्टी थाउजेंड का हो गया, ठीक है, वन लाख नाइन्टी थाउजेंड का हो गया। और वन लाख नाइन्टी थाउजेंड में से एट थाउजेंड में माइनस करूँ तो one lakh eighty two thousand की इसकी क्लोजिंग की कैपिटल निकल के आ गई, तो ठीक है। सबसे पहले क्या स्टेप रहेंगे SingleentrySystem से अगर अकाउंटिंग कर रहा है, फिजिकल इंस्पेक्शन से और एस्टिमेट वैल्यू अंदाजे से वो अपनी दो बैलेंस शीट बनाएगा, जिसको SingleentrySystem में Statement of Affair बोलेंगे, क्योंकि ये एस्टिमेटेड है। उसके पास सारे एसेट लिखेगा, फिर क्या लिखेगा, अपनी सारी लायबिलिटीज़ लिखेगा, फिर अपनी जो है Ending की बैलेंस शीट में, यानी कि Ending की Statement of Affair में सारे एसेट्स लिखेगा, सारी लायबिलिटीज़ लिखेगा। साथ में दो चीज़ें और रिकॉर्ड करेगा कि ड्राइंग कितनी हुई और एडिशनल कैपिटल उसकी कितनी हुई, ये आपको क्वेश्चन में गिवन होंगे। फिर Statement of Affair बनाने के बाद एक और वो स्टेटमेंट बनाएगा, क्या, Statement of Profit And Loss, ठीक है। इसी से ही इसका क्या निकल जाए आ जाएगा, प्रॉफिट निकल के आ जाएगा, ठीक है। इस स्टेटमेंट के अंदर सबसे पहले यहाँ पे देखिए इसका फॉर्मेट ऐसे बनेगा, पर्टिकुलर्स यहाँ पे लिखे जाएंगे, पर्टिकुलर्स, और यहाँ पे उसका अमाउंट लिखा जाएगा, ठीक है। सबसे पहले इसके अंदर लिखा जाएगा कैपिटल एट दी एंड, जो भी अमाउंट होगा Ending की कैपिटल, ठीक है। और उसमें से फिर क्या करेंगे, ऐड कर देंगे ड्राइंग्स को, जो भी ड्राइंग्स होंगी उसमें ऐड कर देंगे उसको। फिर हम क्या करेंगे, लेस कर देंगे एडिशनल कैपिटल, एडिशनल कैपिटल। फिर एक और चीज़ उसमें से लेस कर देंगे, कैपिटल एट दी बिगनिंग, किसके पास ओपनिंग की कैपिटल यानी कि बिगिनिंग में कैपिटल कितनी है, ठीक है। ये सब लेस करने के बाद जो अमाउंट निकलेगा उसी को ही हम बोलेंगे प्रॉफिट या लॉस, ठीक है। अगर प्लस में आया तो प्रॉफिट, माइनस में आया तो लॉस ऑफ द ईयर, ठीक है। देखो कितना आसान है प्रॉफिट निकालना SingleEntrySystem से। बस कैपिटल ओपनिंग की, जो कि ओपनिंग की स्टेटमेंट ऑफ Ending की, जो कि Ending की Statement of Affair यानी कि बैलेंस शीट से निकलेगी। ड्राइंग आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, और देखो इसने भी अगर मैंने एग्जांपल जिसका लिया है उसने भी ड्राइंग भी रिकॉर्ड की है। एडिशनल कैपिटल, कोई नई कैपिटल, न्यू भी मैं लिख देता हूँ इसको, नई कैपिटल उसने रिकॉर्ड की है तो वो भी आ जाएंगी, वो लेस हो जाएंगी उसमें से, ठीक है। और फिर जो कैपिटल होगी बिगिनिंग की वो भी इससे लेस कर दोगे, आपका जो है प्रॉफिट ऑफ द ईयर निकल के आ जाएगा। ये Singleentry का सारा कॉन्सेप्ट है, इससे जो है प्रॉफिट निकल के आ जाता है, ठीक है दोस्तों। अब बैलेंस शीट आपके लिए नई नहीं है, बैलेंस शीट आप आराम से बना लोगे, बस उसका नाम ही हमें चेंज करना है, Statement of Affair. क्वेश्चन में आपको अगर कोई भी बैलेंस शीट में एसेट और लाइबिलिटीज गिवन है वो आप लिख देंगे, ओपनिंग वाली ओपनिंग में, क्लोजिंग वाली क्लोजिंग में, और इस जो है क्वेश्चन में डाल के साथ में ड्राइंग्स और एडिशनल कैपिटल गिवन होगी, इस क्वेश्चन में डाल के आपने प्रॉफिट इसको निकाल लेना है, ठीक है। ये चीज़ आपके लिए थोड़ी नहीं है, ठीक है, इसको आपको याद करना है। वैसे एक और कॉन्सेप्ट मैं आपको अभी बताऊंगा जिसमें आपको जो है याद करने की भी नौबत चली जाएगी, और ये आया कहाँ से कॉन्सेप्ट वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो आइए इसको एक बार सीख लेते हैं कि ये वाला प्रॉफिट निकालने का कॉन्सेप्ट आखिर आया कहाँ से। देखिए दोस्तों, ये वाला जो कॉन्सेप्ट है वो भी हमारा फाइनल अकाउंट से निकला है। फाइनल अकाउंट्स हम प्रिपेयर करते थे, उसी से ही हमारे ये प्रॉफिट निकला है। देखिए दोस्तों, प्रॉफिट हम सबसे पहले नेट प्रॉफिट कैसे निकालते थे, ये भी हमारा नेट प्रॉफिट ही है। ये नेट प्रॉफिट कैसे निकालते थे, trading and profit and loss account से, डबल एंट्री सिस्टम में, ठीक है। और वो नेट प्रॉफिट कहाँ ट्रांसफर होता था, कैपिटल अकाउंट में। आपने मेरे साथ किया है, नेट फाइनल अकाउंट्स किए हैं। नेट प्रॉफिट कैसे कहाँ ट्रांसफर होता था, अपना वहाँ पे बैलेंस शीट में, कैपिटल के अंदर। देखिए कैसे होता था वो देख लेते हैं। यहाँ हमारी बैलेंस शीट होती थी, मैं बात कर लेता हूँ यहाँ पे, ये हमारी लायबिलिटीज़ होंगी और ये हमारे एसेट हो गए, ठीक है। सबसे पहले हमारी जो है कैपिटल लिखी जाती थी ऐसे, कैपिटल, ये कैपिटल का बैलेंस लिखा जाता था, ठीक है। अगर कोई ड्राइंग होती थी तो वो माइनस कर दी जाती थी और उसका बैलेंस लिखा जाता था ऐसे करके। फिर अगर कोई हमारे पास जो है प्लस नेट प्रॉफिट होता था वो प्लस होता था, या नेट लॉस होता था वो माइनस होता था, ठीक है। नेट प्रॉफिट या नेट लॉस उसको लिखा जाता था। फिर जो है एक मैं बात करूँ एडिशनल कैपिटल की, ठीक है। अगर कोई एडिशनल कैपिटल, वैसे तो क्वेश्चंस के अंदर थी नहीं, बट एडिशनल कैपिटल आप खुद का ध्यान लगाइए, अगर कोई एडिशनल कैपिटल कोई लगाता, एक नई और कैपिटल लगाता तो क्या करते उसको, भैया ऐड कर देते, ठीक है। तो यहाँ पे जो है प्लस कर देते एडिशनल कैपिटल को, एडिशनल कैपिटल अगर कोई होती तो उसको प्लस करते फाइनल अकाउंट्स के अंदर, फिर हमारी जो है नेट कैपिटल निकल के आ जाती, पूरी कैपिटल जो हमारी जो है निकल के आ जाती, ठीक है। ये किसका बैलेंस हुआ, टोटल कैपिटल का बैलेंस हुआ। और इसी के अंदर ही हम इसी को जो है ओपनिंग कैपिटल बोलते हैं, जो शुरुआत में हमने लिखी थी, और ये सारी एडजस्टमेंट करके हमारी जो कैपिटल निकली इसको हम क्लोजिंग कैपिटल निकले। यही तो करते थे फाइनल अकाउंट्स के अंदर, भैया कोई कैपिटल गिवन होती थी उसको लिख दिया, माइनस कर दिया ड्राइंग, प्लस कर दिया नेट प्रॉफिट, अगर नेट लॉस है तो माइनस कर दिया, और कोई एडिशनल कैपिटल अगर गिवन होती थी, हमने अपने अकाउंटिंग एक्सपीरियंस यूज़ किया तो उसको जाहिर सी बात है हम प्लस करेंगे, तो उसको प्लस करके हमारी जो है नेट कैपिटल यानी कि क्लोजिंग कैपिटल निकल के आ जाती थी। इसको हम ओपनिंग, इसको हम क्लोजिंग बोलेंगे। और इसी को ही अगर हम मैथमेटिकल फॉर्म में लिखें तो कैसे लिखेंगे, इसको हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले ओपनिंग कैपिटल है, ओपनिंग कैपिटल, यहाँ हमने माइनस कर दिया ड्राइंग, ड्राइंग्स, ठीक है। और यहाँ देखो या तो प्लस होगा या तो फिर माइनस होगा, दो चीज़ें होगी, अगर नेट प्रॉफिट होगा वो होगा और नेट लॉस होगा वो होगा, ठीक है, ये दो चीज़ें होंगी, फिर प्लस होगा एडिशनल कैपिटल। मैथमेटिकल फॉर्म में इसको लिख रहे हैं, और ये इससे क्या निकलेगा टोटल हमारा इज इक्वल क्लोजिंग कैपिटल, इसको हम जो है लिखेंगे। यही हमने लिखा मैथमेटिकल फॉर्म में, अगर देखें यही सेम चीज़ मैंने मैथमेटिकल फॉर्म में लिखी थी, ये अकाउंटिंग हमारे फॉर्मेट में है, ये मैथमेटिकल फॉर्मेट में है। Opening capital minus drawing plus net profit या minus net loss plus additional capital is equals to closing capital. और इसी से ही अगर हमें जो है नेट प्रॉफिट प्लस में आया तो नेट प्रॉफिट, माइनस में आया तो नेट लॉस, या नेट लॉस हमें निकालना हो तो क्या करेंगे भैया, सबसे पहले, ठीक है, अगर ये निकाल रहे हैं तो ये वाली चीज़ें लिखेंगे, सबसे पहले क्लोजिंग कैपिटल हम लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। अब नेट प्रॉफिट या नेट लॉस निकाल रहे हैं तो सारे चीज़ों को हम रिवर्स कर देंगे, जो भी हमारे प्लस में होगा उसको माइनस कर देंगे, माइनस में होगा प्लस कर देंगे। यहाँ से शुरुआत करते हैं, प्लस में है ड्राइंग, माइनस में है ड्राइंग, सबसे पहले माइनस कर देंगे ओपनिंग कैपिटल, ठीक है, यहाँ प्लस में है माइनस कर दिया, माइनस ओपनिंग कैपिटल, और यहाँ ड्राइंग माइनस प्लस माइनस में है, यहाँ प्लस कर देंगे, प्लस ड्राइंग्स। यहाँ नेट नेट लॉस तो आएगा नहीं, ठीक है, यहाँ पे प्लस में है एडिशनल कैपिटल, यहाँ माइनस कर देंगे, माइनस एडिशनल कैपिटल, ठीक है, ये निकल गया हमारा प्रॉफिट। इसी को ही मैंने उठा के किस में लिख दिया है, अकाउंटिंग फॉर्मेट में, statement of profit and loss में। देख सकते हैं आप, नेट प्रॉफिट नेट लॉस निकालने के सबसे पहले closing capital, closing capital minus में कर दिया ओपनिंग कैपिटल, देखिए यहाँ पे माइनस में कर दिया ओपनिंग कैपिटल, प्लस में है ड्राइंग, यहाँ देखिए प्लस में है ड्राइंग, माइनस में है एडिशनल कैपिटल, माइनस में है एडिशनल कैपिटल, लेस कर दिया तो हमारा प्रॉफिट निकल के आ गया। इसी फॉर्म को ही, इसी इक्वेशन को मैंने अकाउंटिंग फॉर्मेट में लिख दिया। और यही फॉर्मेट कहाँ से, ये कॉन्सेप्ट आया कहाँ से, हमारे फाइनल अकाउंट से ही आया।
उसको ही यूज़ करके ये कॉन्सेप्ट हमने निकाला है। ठीक है, अगर आपको याद करना है इसको, वैसे तो मैंने आपको बी बैक का कॉन्सेप्ट बताना कि ये आया कैसे, अगर आप याद कर सकते हो इस स्टेटमेंट को तो याद कर लो, नहीं याद कर सकते हो तो ये तो आपको पता ही होगा। इसी को ही आप मैथमेटिकल फॉर्म से हटा के मैथमेटिकल फॉर्म में पहले लिखिए, फिर इसको अकाउंटिंग फॉर्मेट में लिख के आप बना सकते हैं। ठीक है, अब आंसर इसका निकालें। Ending की कैपिटल हमारी Ending की बैलेंस शीट यानी कि Statement of Affair से निकल गई और इसका आंसर है one lakh eighty two thousand, देख सकते हैं आप, ये रहा। फिर बात करें ड्राइंग्स की, ड्राइंग्स ये रही सिक्सटी थाउजेंड, क्वेश्चन में आपको गिवन होगी। फिर बात करें एडिशनल कैपिटल की तो ये रही फिफ्टी थाउजेंड, और बिगिनिंग की कैपिटल, बिगिनिंग की बैलेंस शीट यानी कि Statement of Affair से fifty four thousand. One lakh eighty two thousand में प्लस करेंगे सिक्सटी थाउजेंड, माइनस करेंगे फिफ्टी थाउजेंड, माइनस करेंगे फिफ्टी फोर थाउजेंड, आपका प्रॉफिट आपके हाथ में। करके देख लेते हैं एक बार, one lakh thirty eight thousand हमारा प्रॉफिट निकल के आ गया, जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था। देख सकते हैं कितना आसान है इससे प्रॉफिट निकालना, बहुत ही आसान है। दो बैलेंस शीट बनाइए ओपनिंग क्लोजिंग की, पहले ओपनिंग की क्लोजिंग की कैपिटल लिखिए, प्लस करिए ड्राइंग जो क्वेश्चन में गिवन होगी, प्लस करिए माइनस करिए एडिशनल कैपिटल जो आपको क्वेश्चन में गिवन होगी, और माइनस करिए कैपिटल एट द बिगिनिंग यानी कि बिगिनिंग की कैपिटल जो आपकी बैलेंस शीट से ही निकल के आ जाएगी। आपका प्रॉफिट आपके हाथ में। बाकी ये कॉन्सेप्ट आया कैसे वो मैंने आपको बता दिया, इसी हमारे फाइनल अकाउंट के कॉन्सेप्ट से मैथमेटिकल फॉर्म में मैंने आपको बता दिया, यही सेम है। और यही चीज़ आपको जो है बुक में भी गिवन है मैथमेटिकल फॉर्म में, जिसको इसने स्टेटमेंट बना दिया। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि किस तरीके से गिवन है, यही चीज़ें आपको गिवन है, यही फॉर्म आपको गिवन है कि प्रॉफिट कैसे निकाला जाएगा। ठीक है, और इसी को ही कन्वर्ट करके लिखा गया है, ठीक है, इसी फॉर्म को ही आप देख सकते हैं। ठीक है, मैंने वही स्टेटमेंट आपको बता दी और यही स्टेटमेंट आपकी बुक में भी आपको गिवन है। ठीक है दोस्तों, तो धन्यवाद दोस्तों मेरी वीडियो को एंड तक देखने के लिए। इस वीडियो में हमने जो है ये अच्छे से सीख लिया कि प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट करते हैं हम SingleEntry System से। बाकी इलस्ट्रेशन हमने इस वीडियो में नहीं किए, इलस्ट्रेशन हम अगली वीडियोस में करेंगे, अच्छे से इलस्ट्रेशन करके देखेंगे और प्रॉफिट निकाल के देखेंगे कि किस तरीके से हमारे जो है एज अ प्रैक्टिकली कैसे हमारे जो है प्रॉफिट निकलता है। उसके बाद हमारा वही कन्वर्जन मेथड हम जो है स्टार्ट कर देंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ उसको शेयर कीजिए। चलते हैं हम भी, हैव अ नाइस डे।